यह जब्रॉनिक ड्रिप्ट कॉलिंग स्मार्ट वाच मेटल बॉडी के साथ और आप देख सकते हो कि मैंने हाथ में पहन रखा है इसका प्राइस पड़ा मुझे 1900 का नॉर्मल डेस में इसका प्राइस रहता है 2400 का मैं काफी टाइम से वेट कर रहा था इसको खरीदने के लिए तो बस अभी ओफर आया और लबक लिया तुमारे भाई ने तो इसमें आपको SP2 मोनिटर, हार्ट रेड मोनिटर और Blood Pressure मोनिटर का फीचर देखने को मिल रहा है Blood Pressure हालाकि इसमें काम नहीं करता और Stress Monitor भी फिलाल इसमें नहीं है और इनका कहना है कि इसमें आपको 100 प्लस Sports Mode देखने को मिल रहा है और इसमें आपको 4 गेम भी देखने को मिल रहा है ऐसे आप बोर हो रहे होंगे तो आप खेल सकते हो चिलर गेम है छोटा सा इसमें आपको Calculator का भी फीचर देखने को मिल रहा है इसकी सबसे ज़्यादा requirement होती है Day-to-day life में और इसमें आपको 8 UI design देखने को मिल रहा है यह फीचर सबसे ज़्यादा बैस लगा मुझे यह एकदम यूनिक फीचर इन्होंने add कर रहा है तो पहले देख लेते unboxing बाकी की बाते बाद में करेंगे वीडियो पसंद आया तो like करना ना भूले and don't forget to subscribe आप देख सकते हैं इसका box box के उपर आपको zebrani dip का branding देखने को मिल रहा है बास के चालों तरफ कुछ नहीं इन्होंने अपने features को print कर रहा है नीचे के side आपको एक barcode देखने को मिल रहा है यह तीन सामगरी मुझे इसके अंदर देखने को मिला यह ही user manual इसे scan करके आपको user manual को download कर लेना है फिलाल उसकी कुछ जबरत ने है क्योंकि कुछ खास info प्रवाइड नहीं करते है और एक charging के बाल है आप देख सकतो length छोटा सही है और quality भी मतला बरबास सही है क्योंकि कुछ खास पसंद नहीं है क्योंकि इसका वायर काफ़ी ज़्यदा पतला है सो अब एक close look watch के तरफ सो जैसे कि आप देख सकतो यहां पर आपको curve डिस्प्ले देखने को मिल रहा है जिस वह से speaker है, mic है तो इतना thickness तो बनता ही है और watch में सिर्फ आधा part metal है आप देख सकते हैं उपर इन्होंने हलका सा एक पटा लगा रखा है जो की half watch को cover करता है तो बस इतना सा ही metal है बाकी पूरा plastic का body आपको यहां देखने को मिल रहा है तीछे पूरा plastic है आप देख सकतो तो यहां पर है इसका speaker लेकिन mic कहां पर है मुझे नहीं मिल रहा है तो मैंने strip निकाल के देखा तो अभी आप देख सकतो यहां पर है इसके mic का गढढ़ा strip के नीचे इन्होंने height कर रहा है अपने mic को पता नहीं भाई आवाज को कैसा पकड़ेगा यह क्योंकि वैसे ही नहीं पकड़ता है और मतला इन्होंने ऐसा छुपा के रखा है देख लेंगे भाई calling की time और watch का strip quality भी काफी अच्छा है यहां पर आपको 20 mm का removable strip देखने को मि आप watch का weight देख सकते हो only 40 gram जो कि बहुत ज्यादा light weight है आप metal ही नहीं है तो weight कैसे बढ़ेगा plastic का weight थोड़ी होता है और watch को on करते हैं यहां पर आपको 1.69 इंच का 240 x 280 TFT display देखने को मिल रहा है display quality काफी अच्छा है color saturation भी काफी ज्यादा best मुझे यहां देखने को मिला जैस इसे all over watch देखने में बड़ा नहीं लग रहा है ठीक ठीक लग रहा है आप देख सकते हो बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है जिस वह से पतले कलाई वाले भाई बंदू भी इसे पहन सकते हैं अब यह close look इसके UI के तरफ स्क्रीन की पर अगर आप long press करते हो तो यहां पर आपक स्लाइड करते हो तो पहला option आता है brightness फिर है do not disturb, do not disturb से hand gesture, vibration, sound सब कुछ बंद हो जाता है फिर बैटरी सेविंग मोड, vibration off हो जाएगा और brightness एकदम लोग पे आ जाता है और यहां पर आप अपने payment का बार कोड सेट कर सकते हो तो payment receive करने के लिए काफी ज़्यादा shortcut features इन्होंन requirement की according set कर लेना 5 seconds लगा होगे तो बैटरी ज्यादा save होगा 30 seconds में बैटरी ज्यादा consume करेगा फिर है watch faces इसके अंदर वही watch faces है जो कि मैंने आपको पहले बताया फिर है menu view तो यहां पर आपको total 8 menu view देखने को मिल रहा है आप देख सकते हो पहला है यह एकदम simple सा grid दूसरा भी greedy है थोड़ा सा modification कर रहे है और तीसरे में भी greedy है लेकिन उपा नीचे side wide आप slide कर सकते हो उसके बाद यह थोड़ा मतलब rotating grade है इसका function सही से काम नहीं करता है speed ले आप use नहीं कर सकते हो कहीं से कुछ सिधा उल्टा घूम जाता है अगला है right left उसी चीज़ को इन्होंने नीचे fit कर रखा है लेकिन यहारा menu काफी अच्छा आप देख सकते rotating menu यह एकदम नया style का menu है यह बहुत मस लग रहा है देखने में फिर है list यह वह यह boring सा और फिर है honeycomb menu तो बस इतना ही था और quick view वह यह hand gesture अपर करने से light on हो जाता है फिर है call alerts तो इसके अंदर आपको थोड़ा adjustment देखने को मिल रहा है कि आपको vibration चाहिए vibration and ring चाहिए और vibration में भी आपको तीन settings देखने को मिल रहा है फिर है dnd low power mode आप यहां से call function को on off कर सकते हो फिर Bluetooth reset system इसके अंदर आपको restart power off और reset का features देखने को मिल रहा है about और अगर आप right side slide करते हो तो पहला option आता है calling function यहां पर आप recent call देख सकते हो फिर है dial pad को इस तरह की कर दिखता है आप number dial करोगे उसी के बाद call का icons pop-up होगा फिर contact यहां पर आप maximum eight contacts को add कर सकते हो फिर है activities और नीचे slide करने पर आपको detail info देखने को मिलेगा कि आप कितना step चले हो और कितना calorie आपने burn किया है heart rate player भी अच्छा है क्योंकि यहां पर आपको volume up down का features मिल रहा है weather इसका weather भी काफी अच्छा है क्योंकि यहां पर आपको upcoming days का weather info द 19 plus 75 96 sports mode आपको यहां देखने को मिल रहा है और इन्होंने कहा है 100 plus और 19 की लिस्ट में आप अपने favorite sports को add कर सकते हो लेकिन अगर आपने एक बार add कर दिया तो आप remove नहीं कर सकते हो हमेशा रहेगा तो भाई सोच के add करना sp2 message आप देख सकते हो हिंदी message support करता है फिर relax shutter alarm calculator काफी अच्छा लगा मुझे इसका countdown stop watch और आप चाहो तो इसके arrangement को आप अपने according align कर सकते हो जैसा आपको सही लगे और आप चाहो तो remove कर सकते हो कर सकते हो और अगर आप left side slide करते हो तो यहां पर recent activities शो होंगे और यहीं पर ही है इसका menu जिसमें से पहला है activity phone call heart rate sleep blood pressure sp2 training training record weather messages shutter player relax countdown alarm stop watch menstruation यह वही है women's के लिए flashlight fine phone इसका fine phone का feature सबसे अधा बैस लगा मुझे क्योंकि यह silent में भी काम करता है और vibration में भी काम करता है रिंग बचता है silent vibration में तो भाई यह बहुत अच्छा लगा मुझे गेम्स और यहां पर इन्होंने चार चिलर गेम को एट कर रखा है जब भी आपको पकू लग रहा होगा तो आप टाइम पास के लिए खेल सकते हो भाई थोड़ा entertainment हो जाएगा और मुबैल का तो आपको पता ही यह कितना बड़ा बड़ा गेम होता है पाच मिनट में तो कु सपोर्ट करता है बाकी और कोई लेंग्वेज सपोर्ट नहीं करता मैंने इस मैसेज को ट्राइ किया था तो अभी आप देख सकते हो इसके बुरूटूस सेटिंग्स में आपको कॉलर आडियो का फीचर मिलेगा तो भाई आडियो को बंद कर देना उससे क्या होगा जब भी आप करें आण बात करें तो वाच के हपसे आप कॉल कर सकते हो और आप पिक कर सकते हो और साइड में जो यह राग। और अगर आप फोन से कॉल पिक करते हो तो फोन का स्पीकर एंड माइक काम करेगा तो दोस्तों आप देख सकते हो कि मैं अभी हूँ कॉलिंग पर और वालिंग को जैसा सांट एक्सपीरियंस आपको यह प्रवाइट करेगा वैसे इसका माइक में इस साइड ही कहीं पर है तो अब तुन सेक्रेटी जैसा है इसका माइक परफामेंस मेरे आगे अभी एक फोड़ा सा टेबर पैन ओन है जो कि थोड़ा सा नौई सी है तो तो यही था इसका माइक परफामेंस कि इसका इसको फिकर सिर्व गाना सुनने का में काम आता है और जब कॉल आता है तो मतलब ठीक से बच्चता नहीं है इसका स्पीकर सो कॉलिंग के लिए बहुत ज़्यदा बरबात है इसका माइक तो फिर भी ठीक ठीक है, आवाज को सही से पकड़ रहा है, कभी उचा नीचा पकड़ता है, लेकिन इसका speaker थोड़ा भी काम नहीं करता है, भाई एकदम ही फालतू speaker है इसका, सो कॉलिंग स्मार्ट वाज सिर्फ बोलने के लिए, वैसे तुन्हें ने कहा निया कि कि कितने नेट्स का peak brightness आपको यहां देखने को मिल रहा है, और मैंने sunlight में इसका इसका इस्तुमाल किया था, तो अभी आप देख सकते हो, इसका display quality बहुत जदा bright तो नहीं है, लेकिन फिर बाच के touch quality के बाद किया तो इसका touch quality पी काफिया पसंद आए मुझे, slide करते हो, कभी इसका slide नहीं होता है, हमेशा काम करता है, और उपर नीचे slide करने पर भी कभी गलती से touch नहीं होता है, और इसका touch काफिया स्मूथ है, आप जब भी touch करोगे, हमेशा response करता है, कभी भी miss न लेकिन हाथ नीचे करने पर इसका डिस्प्ले आफ नहीं होता है आपने जो स्क्रीन ओन टाइम लगा रखाओगा वो टाइम खतम होने के बाद ही डिस्प्ले आफ होता है नहीं तो आफ नहीं होता इसमें है 250 mAh का बैटरी जो कि आपको कॉलिंग के साथ 2 डेस का बैटरी बैकप प्रवाइड करेगा और विदाउट कॉलिंग अप्रोक्स 3-4 डेस का बैटरी बैकप आपको यह प्रवाइड कर देगा और इस वाच के चार्जिंग में थोड़ा इशू है मतलब कभी-कभी ऐस अधा गंटा लेता है कि मतलब 5% चार्ज होने में आदा घंटा लेता है कभी-कभी 30% चार्ज होने में पांच मिनिट लेता है तो थोड़ा चार्जिंग का इशू है इस वाच में और इसका फुल चार्जिंग टाइम है अप्रोक्स 2 आवर्स और अगर स्टेप टेस्ट की पारे में बात करें तो आप खुदी देख लो भाई 713 स्टेप्स तील सेम वन्स मोर आप देख सकते हो अब भी सेम है साइसे काम नहीं कर रहा है इसका स्टेप टेस्ट अभी आप टाइम देख लो 211 हुआ है 15 तक देखते हैं मैं ऐसी खड़ा रहूंगा 3 मिनिट तक तो दोस्तों आप देख सकते हो कि 216 हो गया है अब भी सेम है तो इसका स्टेप टेस्ट साइसे काम नहीं कर रहा है सो जैसे कि आपने देखा कि यह step count तो करता है लेकिन बहुत ही ज़्यादा देर के बाद count करता है मतलब अगर आप अभी चल रहे हो तो यह आदे घंटे बाद add होगा कि आप आदे घंटे पहले कितना step चले हो जिस वैसे बहुत ही ज़्यादा difficult है बताना कि इसका pedometer कितना accurate है और distance track के बाद के तो यह आपको 80% accuracy दिखा देगा क्योंकि Google Map के help से distance track करता है और sleep calculator इसका भी सारे watch की तरह ही है अगर आप दिन में 1-2 घंटे का जपकी माल लेते हो तो यह उसे count ही नहीं करता है sleep में add ही नहीं होता है अगर आप लंबा सोते हो 4-6 घंटों का तो उसी sleep को यह count करता है वना count नहीं करता है अब यह आप इसका HR accuracy देख सकते हो कि मुझे तो बहुत ज़्यादा बरबाद rating दिया यह आप देख सकते हो कि result आपके सामने है so SPU2 ओके-ओके है इसका और अगर mobile app के बारे में बात करें तो इसका mobile app एकदम सिमिलर है DAFIT से जो कि Firebolt का app है एकदम सेम है आप देख सकते हो और इसके home में आपको पूरे दिन भर का health related data देखने को मिल जाएगा second option में आप यह देख सकते हो कि watch आपके phone के साथ connect है या नहीं और charge कितना है और watch faces भी आप देख सकते हो 80% similar है DAFIT के watches से watch faces almost almost 80% similar है आप देख सकते हो watch face customization के बारे में बात करें तो आप background wallpaper कुछ भी लगा सकते हो आपने पसंद का और साथ ही में आप time के position को up down कर सकते हो और update, sleep, heart rate, step को add कर सकते हो या फिर आप remove कर सकते हो और हाँ इसमें भी live wallpaper काम नहीं करता है आप देख सकते हो live wallpaper को मैंने apply करने का try किया तो apply ही नहीं हो रहा है ले ही नहीं रहा है और इसमें भी आपको सारे social media का notification देखने को मिल रहा है लेकिन social media के अलावा another app का notification आपको यहां receive नहीं हो रहा है फिर है alarm, shatter, e-card में आप अपने payment, barcode को add कर सकते हो और favorite contacts में आप सिर्फ 8 contacts add कर सकते हो आप जो contacts add करोगे वही contacts watch में show करेंगे, सारे contacts show नहीं करेंगे बागी के सारे features Petron, Force, X11 के साथ पूरा similar है मैं description में link दे दूँगा, आप वहां से देख लेना सारे features एकदम same है, dicto same और फिर से एक ही चीज़ repeat करने का दोस्तों कोई मतलम नहीं बनता है और इसमें भी Hindi support नहीं करता है और इसमें आपको IP67 का water rating देखने को मिल रहा है, सो चलिए एक one minute water test करके देख लेते हैं तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको ओलिफोबी coating भी नहीं मिल रहा है मतलाव अभी के range में हर एक watch सस्ते से सस्ता watch भी आपको ओलिफोबी coating देता है लेकिन इस watch में नहीं है, जिस विए से धूल मटी और गंदीगी easily screenkeeper चिपक जाएगा आपको screen guard लगाना पड़ेगा साथी में अभी आप देख सकते हो कि watch भी एकदम working condition में है, smooth तरीकी से काम कर रहा है तो आप swimming pool में इसका इस्तेमाल कर सकते हो, कुछ होगा नहीं फिलाली से, लेकिन आपको ज़्यादा गहरा नहीं जाना है IP67 आपको 1 meter waterproof प्रवाइट करता है, तो भाई ज़्यादा गहरा नहीं जाना है, खराब हो सकता है तो ठेंक्यों दोस्तों, अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगी तो वीडियो को लाइक करना ना पूले and don't forget to subscribe, तो चलिए मिलता हूं अगले वीडियो में